हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। IRFC के लिए यहाँ पे एक बहुत ही मेजर अपडेट निकल के आ रही है। सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ा फैसला निकल के आया है, जो कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूँ। और यहाँ पे अगर आप देखोगे खुद बहुत ही बड़े इंपॉर्टेंट टारगेट्स भी निकल के आए हैं, जो कि मेन चीज़ रहती है कि चाहे न्यूज़ कुछ भी हो लेकिन उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा और यहाँ से हम क्या चीज़ एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि आने वाले टाइम में कौन-कौन से लेवल्स जो है वो हिट हो सकते हैं। तो IRFC और RVNL दोनों के लिए हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। और यस बैंक पर ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया, अगर आपने नहीं देखी तो वो भी आप जाकर देख लीजिएगा। अब सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं IRFC के बारे में। फ्राइडे की जो क्लोजिंग हुई थी वो एक ठीक ठाक से मोड पर हुई थी, यानी कि कोई बहुत बड़ा मूवमेंट तो नहीं था, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है, ये एक अच्छी बात है। सत्ताईस रुपये पिचासी पैसे पर IRFC की क्लोजिंग हुई थी और सत्ताईस रुपये पचानवे पर ओपन हुआ था। अट्ठाईस रुपये पच्चीस पैसे तक का हाई भी बनाया था। तो यहाँ पे मूवमेंट आने का ट्राई तो किया जा रहा है, लेकिन जिस अकॉर्डिंग मार्केट की सिचुएशन है वो यहाँ से थोड़ी सी दिक्कत जो है वो क्रिएट कर रही है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जो IRFC के टारगेट हैं वो क्या निकल के आते हैं, फिर यहाँ से आपको पता चलेगा कि कौन-कौन से लेवल्स तक आप एक्सपेक्टेशन अपनी रख सकते हो। सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि अपने 52 वीक हाई जो कि इसका बना था 37.1 का, यानी कि सैंतीस रुपये दस पैसे का हाई बना था, जो कि आपको नवंबर थर्टीएथ को देखने को मिला था। उसके बाद से करीबन करीबन सैंतीस परसेंट का, आ, यहाँ पे जो मूवमेंट था, उसके बाद 31% का करेक्शन ऑलरेडी आ चुका है। और अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो चीज़ें हो रही हैं वो ये है कि जो एक्सपेक्टेशन रखी थी बजट के बाद से वो अभी तक नहीं आ पाई है। अब यहाँ पे हम आगे देखें तो जो चीज़ें हैं, यानी कि मार्केट एक्सपर्ट अगर हम बात करें, अ, अम्बरीश वलीगा के बारे में, तो उन्होंने बाइंग की रिकमेंडेशन दे दी है, बत्तीस रुपये का टारगेट प्राइस दिया है। यानी कि अगर आप देखोगे तो इन्होंने जो अभी सत्ताईस रुपये के आसपास के लेवल्स हैं वहाँ से पाँच रुपये अप साइड में, और ये परसेंटेज टर्म्स में बहुत ज़्यादा हाई है, वैल्यू में आपको कम लग रहा होगा लेकिन परसेंटेज टर्म में काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे बन जाता है। तो बत्तीस रुपये का टारगेट दिया है, चार से आठ वीक के अंदर अंदर ये टारगेट जो है वो अचीव हो सकता है। तो पहला टारगेट तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। और ये जो, अ, पूरी चीज़ें हैं इसमें उन्होंने मेंशन भी किया है कि जिस अकॉर्डिंग IRFC है जो कि फाइनेंसिंग आर्म नज़र आता है इंडियन रेलवेज़ का, तो वो यहाँ से अगर हम देखें बिजनेस वाइज, अ, इसके जो ओवरऑल, अ, ऑर्डर्स हैं उसके देखें, फाइनेंशियल्स देखें, सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्प्रूव्ड नज़र आ रही है।
और साथ के साथ अगर आप देखोगे dividend यील्ड भी चार परसेंट से ज़्यादा है। वो बात अलग है कि इस क्वार्टर थ्री में जो लोग हम हम, हम लोग भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस बार ही आपको dividend मिल जाएगा, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से या फिर कंपनी की तरफ से कोई भी dividend नहीं दिया गया। लेकिन चांसेस है कि क्वार्टर फोर में शायद ऐसा हो जाए, लेकिन उसमें भी अगर आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो इनकी इनकम है उसमें अच्छी खासी ग्रोथ अगर देखने को मिलेगी तभी यहाँ पे आपको जो dividend है वो मिलेगा। अब बात करें अगर हम यहाँ पे देखें तो पिछले छः महीने में तैंतीस परसेंट के अगर आप देखते हो तो रिटर्न्स दिए हैं, तो ये एक ठीक बात नज़र आ रही है। जबकि अगर आप कुछ दिनों पहले देखते तो आपको पता चलता कि पिछले छः महीने में साठ पैंसठ परसेंट के रिटर्न्स नज़र आ रहे थे। जैसे जैसे टाइम बढ़ा तो प्रीवियस जो नेगेटिव रिटर्न्स थे वो एडजस्ट हुए और यहाँ से भी जिस अकॉर्डिंग गिरावट हुई है तो वो एडजस्ट होने के बाद अभी भी पिछले छः महीनों में तैंतीस परसेंट के रिटर्न्स नज़र आ रहे हैं। और वहीं अगर वाई टी डी यानी कि ईयर टू डेट के बारे में बात करें, पंद्रह परसेंट से ज़्यादा का करेक्शन ऑलरेडी आ चुका है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सरकार ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया, उसमें अगर आप देखोगे तो बताया गया है कि इंडियन रेलवेज बहुत ही जल्दी हाइड्रोजन ट्रेन के लिए टेंडर जो है वो फ्लोट कर सकती है। बहुत बड़ी न्यूज़ है, हाइड्रोजन ट्रेन अब यहाँ पे आने वाली है। जैसे कि आपको पता है bullet train, semi high speed या फिर आपको बहुत सारी ट्रेन जो है वो न्यूली लॉन्च्ड की गई हैं। अब इसमें एक नंबर हाइड्रोजन ट्रेन का भी है, जिसमें अगर आप देखोगे तो करीबन करीबन 35 ग्रीन एनर्जी ड्रिवन ट्रेन्स का यहाँ पे जो टेंडर है वो बहुत जल्दी फ्लोट होने वाला है और इन सब की जो कॉस्टिंग है वो 2800 करोड़ की है और इसकी जो फाइनेंसिंग करने वाली है वो है IRFC। जैसे कि मैंने आपको अभी भी बताया था कि IRFC का प्रोजेक्ट्स की कमी तो बिल्कुल भी नहीं है। न्यूज़ को आप पूरा पढ़ भी सकते हो, पूरी तरीके से बताया गया है। 35 ग्रीन एनर्जी ड्रिवन ट्रेन्स का जो टेंडर है वो बहुत ही जल्दी फ्लोट कर सकती है गवर्नमेंट और इसमें जो टोटल वैल्यू आएगी वो 2800 करोड़ के आसपास आएगी। और अगर आप देखोगे इसके लिए मीटिंग भी ऑलरेडी हेल्ड हो चुकी है, जिसमें अगर आप देखो सीमेंस, क्यूमिन्स, हिटाची, बेल और मेधा सर्वो, बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ ऑलरेडी यहाँ पे जो ट्रेन्स हैं वो यहाँ पे जो मीटिंग है वो ऑलरेडी हेल्ड हो चुकी है और इन कंपनीज ने अपना इंटरेस्ट भी एक्सप्रेस किया था इन ट्रेन्स को बनाने के लिए। अगर हम यहाँ पे देखें तो इनके लिए एक हेरिटेज रूट भी बनाया जाएगा। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो ओवरऑल इनपुट्स मिलेंगे इंडस्ट्री से, उसके बाद जो है वो यहाँ पे टेंडर फ्लोट कर दिया जाएगा। तो ये एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकल के आती है, जिसकी वजह से अगर आप देखोगे तो रीसेंट अनाउंसमेंट जो कि रेलवे मिनिस्ट्री ने राज्यसभा में भी करे थे, वो बताया गया था कि जो हाइड्रोजन ट्रेन की पर, पर हाइड्रोजन ट्रेन की जो कॉस्ट पड़ेगी वो 80 करोड़ की पड़ेगी। और अगर आप देखोगे जबकि जो ओवरऑल इसमें बहुत सारी चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी, जैसे कि मैंने हेरिटेज रूट का भी बताया था, तो वो भी उसमें भी करीबन 70 करोड़ पर रूट का जो टोटल एक्सपेंस है वो पड़ने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आपको देख के चलनी पड़ेगी कि ये जो सेक्टर है वो ग्रो तो करेगा ही करेगा, चाहे आप कमेंट में कुछ भी बोल लो। बहुत सारे लोग अगर मैं देखूं तो एक ही कमेंट करते हैं, IRFC की फुल फॉर्म लिखते हैं, वो उनके नॉलेज के हिसाब से वो लिख देते हैं इंडियन रेलवेज फ्रॉड कंपनी। अब बाकी आप लोगों को खुद पता है कि यहाँ से जो रेलवे है वो कैसी ग्रो करने वाली है और उसमें डेफिनेटली IRFC भी ग्रो करेगी करेगी, लेकिन आपको टाइम देना पड़ेगा, ये कंडीशन है। शॉर्ट टर्म में अगर आप चाहते हो कि मेरा पैसा डबल ट्रिपल हो जाए तो उसके लिए पेनी स्टॉक्स हैं, लेकिन वहाँ पर डूबने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा नजर आते हैं। अब बात कर लेते हैं RBNL के बारे में। तो RBNL में भी फ्राइडे को अगर आप देखोगे तो गिरावट देखने को मिली थी, करीबन पौने तीन परसेंट के आसपास की गिरावट आपको देखने को मिली थी और 63.20 पर जो क्लोजिंग है वो IRFC की आपको देखने को मिली थी। अब IRFC को भी बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है करीबन 197 करोड़ का, जो कि अगर आप देखोगे मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी की तरफ से ये जो है वो ऑर्डर आपको देखने को मिला है। और अगर आप देखो तो यहाँ पे बताया गया Indian railways infrastructure develop, development arm यानी कि RBNL, इसको LOA letter of acceptance भी मिल गया है ट्वेंटी थर्ड फेब को। तो ये भी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी कि अगर आपको हायर रिटर्न्स पे जाना है, साथ के साथ थोड़ी सी रिस्क अगर आप ले सकते हो तो RBNL आपके लिए बहुत अच्छी कॉल हो सकती है, क्योंकि इसमें भी करेक्शन जो है वो बहुत अच्छा खासा आ चुका है। फाइनेंशियल्स इसके भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुए हैं, वो बात अलग है कि IRFC जितनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन इसके पास भी काफ़ी बड़े-बड़े ऑर्डर्स, काफ़ी बड़े टेंडर्स हैं, जिसकी वजह से आने वाले टाइम में इसमें बहुत बड़ी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। रिस्क स्लाइटली अगर हम देखें IRFC के कंपैरिजन में ज़्यादा है, लेकिन रिटर्न्स भी फिर उससे ज़्यादा आपको नज़र आ जाते हैं। तो दोनों ही कंपनी के बारे में प्रॉपरली इन्फॉर्मेशन आपको दे दिया। अब आप कमेंट में अपना ओपिनियन जरूर शेयर करिए। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।